Subscribe कीजिए Amina Boutique चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पे ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
हेलो फ्रेंड्स, Amina Boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा Size ke according Boat Neck कितना डीप और कितना ब्रॉड रखना चाहिए, वो तरीका आपको मैं बताऊंगा, जिससे कि आपको पता चल पाए कि अगर 40 Size है तो इसमें इतना Boat Neck रखें और इतना डीप रखें, जिससे कि परफेक्ट Boat Neck आपका बन पाए। तो ये सीखने के लिए, ये समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको समझाऊंगा और जो टिप आपको दूंगा ये आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी, इसे आप संभाल लेना या आप इसे नोट कर लेना। देखिए 31 Size से 50 Size तक कि Boat Neck जो होता है उसमें कितना ब्रॉड रखना है और कितना डीपनेस रखना है, काफ़ी ज़्यादा लोगों की कन्फ्यूज़न होती है इस चीज़ को समझने में, तो ये मैं आपके इसमें क्लियर करूंगा और एक छोटी सी टिप दूंगा जिससे कि आपका जो Boat Neck है बिल्कुल परफेक्ट बन पाएगा। तो इस वीडियो को दोस्तों एंड तक जरूर देखिए और चैनल पे नए होना चैनल को Subscribe कर लेना, वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक भी कर देना। अब देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि क्या होता है इसके अंदर। काफ़ी लोग जो है ना नॉर्मल गले के हिसाब से आर्मोल लेंथ रख लेते हैं, वो चाहे कोई भी आर्मोल लेंथ हो, Size ke according होती है। उसके लिए हमने एक स्पेशल वीडियो बनाई है। तो क्या होता है आर्मोल लेंथ, आप सबसे पहले समझ लो आर्मोल लेंथ जो आपको रखनी है, जो आप हमेशा कॉलर वाले के लिए रखते हो आर्मोल लेंथ, आपको वही आर्मोल लेंथ रखनी है, ठीक है। इस चीज़ का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। Boat Neck में कभी भी आप गले के according आर्मोल लेंथ नहीं रखेंगे, इसमें जितनी वही आर्मोल लेंथ रखनी है जितनी कॉलर में रखनी है। अगर आप आर्मोल लेंथ इतनी नहीं रखेंगे तो क्या होगा दोस्तों, काफ़ी लोगों की ये मुड्ढा टाइट हो जाता है, ये प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। ये अल्ट्रेशन भी आपको मैं बता दे रहा हूँ, अगर आप ये नहीं रखोगे तो ये चीज़ आपकी होगी। दूसरा आपको जो इसमें रखना है तीरा। दोस्तों इसमें तीरा उतना ही रखना है जैसे आप किसी का भी तीरा नाप लेते हो, अगर मान लो उसका 14 इंच का तीरा है तो आपको तैयार 14 इंच बाजू चढ़ाने के बाद उसका तीरा आना चाहिए, तब उसका सही रहेगा। लेकिन काफ़ी लोग क्या करते हैं, तीरा 14 है उसमें 2 घटा दिया, 1 घटा दिया, फिर क्या होता है दोस्तों उनके तीरे हो जाते हैं टाइट, ये दूसरी प्रॉब्लम है। तो इन बातों का आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अगर इस हिसाब से आप चलोगे और जो मैं आपको फार्मूला मैं बताऊंगा कि इसमें कितना Size रखेंगे, तो दोस्तों आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा ये। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। अब सबसे पहले और हल्का हल्का सा एक फ़र्क होता है, आप उसी according आप बढ़ाते रहें। अब देखिए मैं आपको इसमें जो है बताऊंगा 31 और 32, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे आर्मोल लेंथ का नहीं बता रहा हूँ, अगर आपको, और हाँ एक तीसरी टिप जो सबसे खास है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, इस जगह पे ध्यान दीजिए। इसके अंदर दोस्तों क्या होता है, काफ़ी लोगों का ये फ्रंट हल्का सा लूज़ हो जाता है। अगर लूज़ होता है तो Boat Neck यहाँ से उठने लगता है, ठीक है। इस जगह से झुकने के बाद बहुत अजीब सा लगता है। ये चीज़ टाइट होनी चाहिए जिससे Boat Neck बिल्कुल चिपका रहे। इस चीज़ का खास तौर पे ध्यान रखना है। इसके लिए आपको ये जो फ्रंट का मेजरमेंट होता है ये मेजरमेंट लेना पड़ेगा। आप मेजरमेंट वाली वीडियो में देख के वो सीख सकते हो। अब आता है दोस्तों आर्मोल लेंथ का, कि हमें कैसे पता चले कि किस साइड में कितनी आर्मोल लेंथ है, ठीक है, और कितना फ्रंट है।
तो इसके लिए दोस्तों हमने स्पेशल वीडियो बनाई हुई है, आई लिंक पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख लो, आपको हर साइज़ में पता चल जाएगा। अब दोस्तों हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे। मैं आपको एंड में एक Boat Neck कटिंग करके भी दिखा दूंगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, इकतीस और बत्तीस साइज़ आपकी बस्ट अगर तैयार तैयार नाप से ही मैं सिखाता हूँ। काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कि आपने मेजरमेंट किसी का बॉडी मेजरमेंट लिया और इकतीस साइज़ आया, उसमें प्लस करा, मान लो तीन और चौंतीस हो गया, तो इस तरीके से दोस्तों चौंतीस तैयार नाप हो गया। तो तैयार नाप इसको कहते हैं। तो आप इसी हिसाब से तैयार नाप इकतीस है, ठीक है, और बत्तीस है, यानी मेरी मैं जो आपको बता रहा हूँ अट्ठाईस चेस्ट में हमने प्लस करा तो इकतीस हो गया, ये तैयार नाप है। लेकिन ये नहीं कि आप बॉडी मेजरमेंट लें तो इकतीस हो तो आपको ये फार्मूला रखना है। मैं जो आपको बता रहा हूँ इसमें लूजिंग डालने के बाद जो आप फिटिंग में बनाएंगे उस साइज़ में रखना है, ठीक है। अगर समझ में ना आए वीडियो को बैक करके दोबारा से देख लें। तो ये तैयार नाप में आपको क्या रखना है। अब देखिए सबसे पहले ये जो निशान मैंने लगा दिया, इसके अंदर क्या होगा दोस्तों, जितना भी तीरा होगा किसी का भी, आप तीरा उसी ke according रखेंगे। और तीरे का भी दोस्तों हमने उसी वीडियो में बता रखा है कि किसमें कितना तीरा होगा, आप देख सकते हैं और कन्फ्यूज़न नहीं होगी। मतलब आप किसी का तीरा लेना भूल जाते हैं तो उस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। अब देखिए सबसे पहले हम जो तीरे, ये जो निशान होता है यहाँ पे हमारा होता है तीरा, और यहीं पे हम अपना ब्रॉड रखते हैं, यानी Boat Neck का ब्रॉड कितना रखेंगे। नॉर्मल गलों में हम पौने तीन ढाई भी रखते हैं हल्के साइज़ में, ठीक है, लेकिन इसमें Boat Neck है तो Boat Neck में हम कितना रखेंगे। तो दोस्तों इकतीस और बत्तीस साइज़ अगर आपका है, यहाँ तक कि आप इसमें थर्टी थ्री भी जोड़ लीजिए, इन तीनों साइज़ों में आपका जो है Boat Neck यहाँ से साढ़े चार या सवा चार, ठीक है, हल्का है अगर इकतीस तो सवा चार भी आप कर सकते हो, ठीक है। आपको साढ़े चार पे ऐसे निशान लगाना है और यहाँ से आपको साढ़े तीन इंच रख लेना है, ठीक है, ये हो गया। और मैं आपको एंड में कटिंग करके भी दिखाऊंगा एक Boat Neck, उसकी शेप दिखा दूंगा। इस तरीके से आपको ये मिला देना है यहाँ पर, इस तरीके से ये आपके Boat Neck की शेप हो गई। और याद रखें जहाँ भी आप रखेंगे तो आपका तीरा मान लीजिए इसके अंदर तेरह इंच है, तो ये आपका तीरे का निशान हो गया। तो यहाँ से आपको पौना इंच, इंची टेप से पौना इंच पे ऐसे रखना है और जो भी Boat Neck की जगह होगी वहाँ से आपको पौना इंच ऐसे करके डाउन करना होगा कंधे को, तभी आपका बहुत अच्छा बैठेगा। इस चीज़ का खास तौर पे ध्यान रखें। तो आपने समझ लिया इकतीस बत्तीस तैंतीस, इसके अंदर जो ब्रॉड होगा दोस्तों वो होगा आपका साढ़े चार और लंबाई होगी वो होगी साढ़े तीन। इस तरीके से ये आपका हो गया फार्मूला। अब आपको मैं बताऊंगा thirty four, thirty five, thirty six, इसके अंदर कितना रखें। तो हल्का हल्का फ़र्क होगा, ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा। जैसे ही आपने साढ़े चार रखा हुआ है ना, इस जगह पर आप, कई लोग इतना ही पसंद करते हैं, तीनों साइज़ में पहन सकते हैं, लेकिन मैं आपको जो बता रहा हूँ आप उतना रख लें वो भी बहुत बढ़िया रहेगा। तो इसमें हम करेंगे पौने पाँच, पौने पाँच। लंबाई दोस्तों यहाँ पर हमारी साढ़े तीन ही रहेगी। और इसको हम क्या करेंगे, बस इसको हल्का सा यहाँ से इस तरीके से आपका ये बढ़ जाएगा। देखिए छोटी छोटी सी टिपें होती हैं ये, ये बहुत काम आते हैं, ठीक है। इस तरीके से ये आपका Boat Neck बन जाएगा। अब आ जाता है आपका थर्टी सेवन, थर्टी एट, ठीक है। तो इसके अंदर अब आपका जो Boat Neck आएगा वो आएगा दोस्तों पाँच इंच। और पाँच इंच के बाद ये वाली जो जगह है इसको हम इस तरीके से इतना बढ़ा लेंगे। मैं इतना ही हमेशा रखता हूँ। अब यहाँ पर एक कंडीशन आती है, काफ़ी लोग कहते हैं ज़्यादा हमें गले से बिच्चा भी नहीं पहनना कि गले से चिपका रहे, तो यहाँ पे जो लेंथ होती है इसको हम कर लेते हैं चार, ठीक है, इन दोनों साइज़ों में। और यहाँ तक कि आपका थर्टी नाइन और फोर्टी, इसके अंदर आपकी Boat Neck जो ब्रॉड होनी चाहिए वो होनी चाहिए पाँच, लंबाई होनी चाहिए दोस्तों इसके अंदर आपकी चार इंच, ठीक है। और इसको हम इस तरीके से ऐसे करके यहाँ पे मिला देंगे। बस याद रखें ये जो सेफ दे रहे हैं ना नीचे से, ये Boat Neck की सेफ आनी चाहिए, ये नहीं कि आपने एकदम मिला दिया। तो ये आपने जो निशान लगाया है अभी, तो इसमें अगर किसी को चाहिए कि हल्का सा ब्रॉड हो, डीपनेस हो, तो आप जो निशान मैंने अभी जितने भी बताया ना, जिस Size में आप इसमें से सिर्फ आधा इंच बढ़ाएं, इससे ज़्यादा मत बढ़ाना। अगर आप इससे ज़्यादा बढ़ाते हो तो गले की डीपनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और बहुत ज़्यादा अजीब सा लगेगा। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। कोई कस्टमर अगर डिमांड करता है तभी आप बढ़ाएंगे, वरना जिस Size में जितना बता रहा हूँ आप उतना ही रख देंगे। तो यहाँ तक का मैं आपको समझा चुका हूँ। अब मैं थोड़ा नीचे की तरफ में आता हूँ क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा निशान आ चुके हैं। अब मान लीजिए ये मैंने एक निशान लगा लिया, ठीक है, यहाँ वाला निशान आपका चालीस Size तक मैंने आपको बता दिया। तो आप दोबारा से अगर समझना है वीडियो को दोबारा देख सकते हो। अब हमारी बारी आती है फोर्टी वन, फोर्टी टू, ठीक है, फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर, इन चारों में हम जो है यहाँ पर सवा पाँच रख लेंगे हम। फोर्टी वन, फोर्टी टू में सवा पाँच इंच, और यहाँ से और पाँच भी रख सकते हैं, ये सवा पाँच रखा है, पाँच भी रख सकते हो, लेकिन इसमें जो डीपनेस रहेगी वो रहेगी चार इंच की, ठीक है। और इसको हम फोर्टी वन, फोर्टी टू में याद रखें, इसमें हम इस तरीके से सेव दे देंगे और जो तीरे का आएगा वहाँ से हम लेंथ इस तरीके से तिरछे में कर लेंगे। तो ये हो गया आपका फोर्टी वन, फोर्टी टू। अब फोर्टी थ्री जब आता है आपका, तो यहाँ पे दोस्तों फोर्टी थ्री में आपको यहाँ पे साढ़े पाँच कर लेना है। साढ़े पाँच करने के बाद यहाँ पे जो आपकी डीपनेस आएगी दोस्तों चार इंच पे रहेगी, और यहाँ से हमें इस तरीके से इसको ऐसे बढ़ा देना है। बस इतना इतना ही फ़र्क होता है दोस्तों बस, क्योंकि अगर आप ज़्यादा डीप करोगे ना तो ये प्रॉपर दोस्तों बहुत ज़्यादा डीप हो जाएगा और दिक्कत देगा। अब बारी आती है दोस्तों फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स, ठीक है, फोर्टी सेवन, फोर्टी एट, 49 और 50। दोस्तों 50 के ऊपर बहुत मैंने अभी तक बनाया नहीं है, क्योंकि काफ़ी लोग जो है वो बनवाते नहीं हैं, उनको बहुत ज़्यादा चिपका चिपका गला रहता है। तो ज़्यादातर गले है ना जो मैंने 48 साइज़ तक बनाया है, 48 से ऊपर बनाया नहीं, लेकिन किसी को पसंद है तो आप बना सकते हैं। मैं आपको प्रॉपर नाप बता दे रहा हूँ। दोस्तों 45 से लेके 50 तक आप इसके अंदर जो है आप यहाँ पर रखें छः इंच। छः इंच के बाद दोस्तों ये जो लेंथ है चार ही रखो, क्योंकि डीप करोगे तो बहुत ज़्यादा डीप हो जाएगा। कोई मांगता है तभी आप आधा इंच बढ़ाएंगे। और यहाँ से सिर्फ छः इंच ब्रॉड रखने के बाद आपको इस तरीके से इतना रख देंगे। ये हो गया आपका Boat Neck का। और याद रखें इसमें कई लोग तीरे ke according भी चाहते हैं, जैसे कि मान लो किसी का तीरा सोलह है तो उसने यहाँ पे सवा आठ पे निशान लगाएगा, बाजू का मार्जिन ऐड करके सोलह का आधा हो गया आठ, और इसमें बाजू का मार्जिन ऐड कर लेंगे हम, तो यहाँ पे सवा आठ कर लेते हैं। अब किसी को यहाँ पे स्टेप भी देखनी होती है, कई लोग कहते हैं नहीं हमें ना ए, एक इंच के आसपास की स्टेप चाहिए, तो हम बाजू का मार्जिन और यहाँ पे इसका गले का हिसाब देख लेते हैं। फिर इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा कम करके भी देते हैं। वो होता है बिल्कुल जो काफ़ी आपने देखा होगा किसी को कि बिल्कुल टच पहनते हैं। एक Boat Neck और बनता है, वो मैं आपको समझा देता हूँ वो किसके हैं। वो कभी-कभी किसी ड्रेसेस में लोग बनवाते हैं, तो वो भी आप देख लीजिए। देखिए अब जो मैं आपको समझा रहा हूँ इस Boat Neck को आप समझ लीजिए, ये Boat Neck भी आपके बहुत काम आएगा। मान लीजिए किसी का तीरा आपने नापा, उसका तीरा है चौदह इंच, ठीक है, चौदह का आधा सात हो गया, हमने यहाँ पे सवा सात का निशान लगा लिया। अब Size है दोस्तों ये थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स में हम Boat Neck जो भी रखते हैं, लेकिन इसके अंदर जो लेंथ हम रखेंगे ना, इसके अंदर लेंथ होगी हमारी साढ़े तीन इंच। अब यहाँ पे तो हमारी आ जाएगी बाजू, बस हमें यहाँ पर आधा इंच के आसपास दिखाना है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे जो लेंथ है ना गले की वो इतनी रहेगी, इसको ज़्यादा गहराई नहीं, सिर्फ हल्का हल्का ऐसे ऐसे करते हुए इस तरीके से चिपका देना है। दोस्तों ये बिल्कुल इस तरीके का आता है कि हल्का सा आधा इंच के आसपास की रहता है, या फिर किसी किसी में ऐसा होता है कि बिल्कुल चिपका के बनाते हैं, सिर्फ बाजू चढ़ जाए और सिर्फ वो कंधे पे टिका रहे। इस तरीके की Boat Neck हमने बनाए हैं जो कि काफ़ी लोग पसंद करते हैं, अपनी अपनी पसंद है। और Boat Neck के बाद कोई भी डिज़ाइन आप बनाते हो, अब मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि कोई भी डिज़ाइन बनाते हो लोग उसमें कंफ्यूज रहते हैं, तो Boat Neck की सारी कन्फ्यूज़न इस वीडियो में आपकी दूर होगी। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई भी Boat Neck की आपने शेप दे दी, आपने देखा होगा बैक में आजकल इस तरीके का Boat Neck करने के बाद आ, कोई अलग अलग डिज़ाइन चलते हैं। जैसे मान लो एक डिज़ाइन मैंने ये बना दिया, आपने देखा होगा ब्लाउज के बैक नेक इस तरीके इस तरीके के हो गए या बहुत तरीके के हो गए। दोस्तों इस तरीके का अगर निशान है तो काफ़ी लोग जो कस्टमर मेरे से भी डिमांड करते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ, कहते हैं भैया आगे से आप जो है सात इंच का गला डीप कर दो, पीछे से आप जो है इस तरीके से रख दो Boat Neck. लेकिन उनको समझाऊँ कि इतने ब्रॉड में हम सात इंच नहीं रख सकते, आगे भी Boat Neck बनेगा और पीछे भी Boat Neck बनेगा, तब जाके सेव आएगी। हमें कस्टमर को समझाना होता है। और ये जो चीज़ आपकी बनेगी ना सेव, इसमें Boat Neck और आर्मो लेंथ उसी तरीके से कटिंग होगी। और यही मेथड होता है आपका ब्लाउज के अंदर, ठीक है, कि ब्लाउज की आर्मो लेंथ जो कॉलर वाली आप रखते हो बिल्कुल उसी तरीके से आप रखें, और उसमें तीरा भी आपको फुल रखना है, वरना अगर आप तीरा छोटा रखेंगे तो कंधे जो है आपके टाइट हो जाएंगे। तो दोस्तों ये देख सकते हैं हमने जो भी आपको जानकारी दी है, अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट पढ़ते हैं, ठीक है, और उसी ke according हम वीडियो लेके आते हैं। यह भी किसी के कमेंट के ऊपर ही वीडियो बनाई गई है, क्योंकि काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आता था कि Boat Neck, क्योंकि मैं देखता हूँ जब ज़्यादा ही कमेंट एक ही उस पर होते हैं तो हम समझते हैं कि ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा है और उसी का हम सॉल्यूशन निकालते हैं, और जब वो सॉल्यूशन पता चलता है हम उसकी वीडियो बना देते हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगा एक Boat Neck गला कटिंग करके, जो मैंने आपको बताया था। तो Boat Neck गला कटिंग करने के लिए आप कोई भी बुकरम ले लें, मैं पेपर पे कटिंग करके दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए मैं इस तरीके से कटिंग कर लेता हूँ एक पेपर। अब मान लीजिए मैंने इसको इस तरीके से फोल्ड कर लिया, और याद रखें जैसे मान लो आप Boat Neck किसी का बना रहे हो बारह इंच का, ठीक है, तो कम से कम यहाँ पे जो बुकरम की चौड़ाई होनी चाहिए वो होनी चाहिए चौदह इंच यानी सात इंच के आसपास। ये तो पेपर है तो मैंने काफ़ी ज़्यादा ले लिया, लेकिन बुकरम को हम हिसाब से यूज़ करते हैं, ठीक है। अब मैं इसमें जो गला कटिंग करके दिखा रहा हूँ, जो सबसे ज़्यादा चलता है वो गला आपको कटिंग करके दिखाऊंगा। वो गला दोस्तों अगर आप नॉर्मल भी जो मैंने बताया ये मेथड ke according भी अगर उसके अलावा भी आप रखोगे ना तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और वो गला आपको मैं बता रहा हूँ कटिंग करके, तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए। ये गला आप जो है थर्टी फोर से लेके चालीस Size तक भी बना दोगे, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। तो ये ब्रॉड जो है इस तरीके से पाँच इंच का ये निशान आपको सीधा ज़रूर लगाना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और ये जो लंबाई है ना, इस लंबाई को दोस्तों हम रखेंगे यहाँ पे चार इंच, ठीक है। अगर आपका चौंतीस के आसपास Size है तो आप साढ़े तीन कर लें। और अब देखिए इसको मैं, क्योंकि मैं मार्कर ज़्यादा यूज़ नहीं करता, चौक से मैं आपको निशान लगा के दिखाता हूँ, उससे जो है बढ़िया निशान लगेगा और Boat Neck की शेप भी बहुत अच्छी आएगी। तो देखिए मैं Boat Neck आपको कटिंग करके दिखा रहा हूँ। तो अभी मैं ड्राइंग कर लूँ थोड़ा सा, फिर मैं आपको हटा के दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से ही आ रहा है, ये थोड़ा गहराई वाला होता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम करेंगे इसे कटिंग। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है, ये मैं आपको बता देता हूँ कि ज़्यादा बुकरम ना लें, यानी कि ज़्यादा बुकरम होती है ना, कई लोगों की कैंची नहीं चलती, तो मैं आपको बता रहा हूँ उतनी ही बुकरम लें जितनी यूज़ में हो, उससे क्या होगा कि आप अच्छी कटिंग कर पाएंगे और समझ में भी आपके आराम से आएगा। अब दोस्तों एक चीज़, मान लो कभी-कभी निशान मैंने जैसे लगाया, अब मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ी सी कमी है, तो ऐसा नहीं है कि आपको निशान पे कटिंग करना है। अगर आप निशान पे कटिंग करना चाहते हो तो आप निशान बिल्कुल परफेक्ट कर लो, लेकिन अगर आप एक्सपर्ट हो तो दोस्तों निशान पर नहीं जाके, हमारी तो कैंची चलती है, हम कैंची से अंदाजे से सेट कर लेते हैं। लेकिन आपको समझाने के लिए अब जैसे मुझे थोड़ी सी कमी इसमें लगी, मैं इसको उसी तरीके से दोस्तों मिला रहा हूँ अब देखिए मैं करूँगा कटिंग, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं जब एक्सपर्ट हो जाते हो ना तो हमेशा निशान पे नहीं, कई चीज़ें हमें कैंची से भी पता चलती है। जब कैंची चलती है तो ऑटोमेटिक दोस्तों आइडिया रहता है कि हाँ कैंची सही जा रही है या नहीं जा रही। तो देखिए ये मैंने कटिंग करा, कटिंग करने के बाद अब मैं इसको भी कटिंग कर लेता हूँ। और अब ये देखेंगे आप तो ये इस तरीके का आएगा। अब ठीक है, ये तो हो गया। अब यहाँ पे जब आपका दबेगा ना ये आधा आधा इंच, तो ये आपका इतना रहेगा जो कि बिल्कुल परफेक्ट है ना, ये ज़्यादा आपको दिक्कत देगा, किसी भी कस्टमर का आप बनाएंगे ना कोई कंप्लेंट आएगी इस तरीके के Boat Neck में। तो ये जो मैंने आपको बताया ना, इसी तरीके से इसी मेथड से आप करें। मैं आपको सीधी तरफ से दिखाता हूँ, तो देखिए इस तरीके का ये दोस्तों दिखेगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.